हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. सुबह का टाइम है, सात साढ़े सात बजे के करीब हुआ होगा। बहुत लेट भी नहीं था, बहुत जल्दी भी नहीं था। एंड यहाँ पे मोक्ष हमारा बिल्कुल फ्रेश होकर उठ गया है। आजकल ना इसका ये है कि कहाँ पे कुछ उड़ रहा है, कहाँ पे उसको कुछ दिख रहा है, वो एकदम घूरता रहता है। फ़ैन हो गया, ऑन है, ऑफ है। तो बच्चे एक मंथ होते होते थोड़े बहुत एक्टिविटीज़ करने लग जाते हैं। आगे आगे मैं शेयर करती हूँ आपके साथ। जी हाँ, ये एक बात ज़रूर याद रखना कि हर बच्चे अलग होते हैं। कोई बच्चे थोड़ा सा जल्दी कर लेते हैं, कोई बच्चे थोड़ा सा लेट करते हैं। क्या पता आपके बच्चे कुछ कुछ एक्टिविटीज़ और कर रहे हो एक महीने तक जो मोक्ष ने अभी तो करा नहीं होगा। तो हर बच्चे अलग है, धीरे जल्दी कर ही लेते हैं। तो आज मैं मोक्ष का पूरा दिन का रूटीन शेयर करूँगी, मतलब अभी से लेके ना मैं रात को जितने बजे तक वो सोए नहीं जाएगा मैं तब तक का रूटीन शेयर करूँगी। I hope आपको इंटरेस्टिंग लगेगा थोड़ा सा। तो जिनको पता नहीं है, मोक्ष मेरा एक सेकंड मेरा सेकंड बेबी है, अभी वन मंथ हो गया है फेब ट्वेंटी सिक्स को। एंड मेरी एक और बेटी है माहिका, पा फाइव इयर्स एंड फोर मंथ्स की हो गई है वो, तो वो भी व्लॉग में दिखेगी। अब भी वो उठ के आ जाएगी, जैसे ही मैं एंड मोक्ष दोनों उठ के आते हैं ना, वो उठ के आ जाती है। तो सबसे पहला काम होता है जब इस टाइम पे जब वो उठता है सुबह एकदम से, मतलब सात साढ़े सात कभी आठ बज जाता है जो उठता है प्रॉपर, तो उसको मैं सबसे पहले तो डायपर चेंज करवाती हूँ, क्योंकि पूरी रात वो डायपर पहने हुए होता है। एंड उसके बाद उसको फीड करवाती हूँ। मैं ब्रेस्ट फीड बॉटल फीड दोनों ही करवाती हूँ, लेकिन अर्ली मॉर्निंग में मैं हमेशा ब्रेस्ट फीड करवाती हूँ उसको फर्स्ट थिंग। एंड ये जो ब्रेस्ट फीड करवाती हूँ, एक ब्रेस्ट से हमेशा कोशिश करना पंद्रह से बीस मिनट तक बच्चों को फीड करवाने, क्योंकि पहला जो मिल्क आता है ना ब्रेस्ट से वो काफ़ी पतला होता है, तो थोड़ा सा टाइम लेकर आराम से बच्चों को फीड करवाना ब्रेस्ट फीड। एंड बच्चे बहुत जल्दी थक के सो जाते हैं ब्रेस्ट ब्रेस्ट फीड अगर करते हैं ना, तो उनको जगह जगह के ब्रेस्ट फीड करवाना पड़ता है। एंड मैंने बोला था ना माही अब भी उठ के आ जाएगी, वो भी आजकल बहुत जल्दी उठ जाती है। एंड उसको ये जो एक टाइम होता है ना, इस टाइम पे मोक्ष भी सोता नहीं है, लेकिन यहाँ पे पता नहीं क्यों वो ऐसा लग रहा है कि वो सो गया है, वो जगह ही हुआ था। नॉर्मली उस टाइम पे वो काफ़ी टाइम तक जगा हुआ होता है, तो उसको हम लोग पहले मालिश ही कर लेते हैं, नौ साढ़े नौ बजे तक ना उसका मालिश कर देते हैं। तो माही का जब क्लास होता है ना दस बजे से या फिर नौ से दस, अभी उसका टाइम चेंज हो गया, तो उस टाइम पर मैं थोड़ी सी फ्री हो जाती हूँ, क्योंकि मालिश के बाद मोक्ष एक घंटे डेढ़ घंटे वो आराम से फीड लेके सो जाता है। तो उस टाइम पे ना माही का क्लास हो जाता है। तो उस कुछ इस तरीके से मैंने दोनों का रूटीन एक्चुअली मेनली सेट करा हुआ है। रूटीन तो एक मंथ की बेबी के लिए वैसे बनता नहीं है, बट हाँ हमें एक आइडिया आ जाता है कि बच्चे कौन से टाइम पे क्या करेंगे, तो उस हिसाब से हम थोड़ा सा दूसरे कामों के लिए भी प्रिपेयर हो जाते हैं। एंड जब आपके एक और बच्चे होते हैं, बड़े बच्चे, तो उनके लिए टाइम निकालना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस टाइम पर। तो यहाँ पर मालिश मोस्टली मम्मी कर लेती है, या तो फिर कभी कभी मैं भी कर लेती हूँ, या मैं आप चाहो तो ऑलिव ऑयल, कोकोनट ऑयल, मैं तो यहाँ पे तिल के तेल से कर रही हूँ। वैसे मैं सोच चुकी दो मंथ जब हो जाएगा तब से मैं डाबर लाल तेल से यूज़ करूँगी। एक्चुअली माहिका के लिए भी मैंने डाबर लाल का तेल जो आता है ना रेड कलर का एक, वही यूज़ करा था, तो इसके लिए भी मैं वही करूँगी। आप चाहो तो ऑलिव ऑयल भी कर सकते हो, बहुत लोगों ने मुझे सजेस्ट करा था ऑलिव ऑयल करना।
तो आप चाहो तो कर सकते हो, बट मैंने माहिका के लिए भी यही करा था, तो मैंने मोक्ष के लिए भी मैं यही कर रही हूँ। मसाज वैसे ना बच्चों को बहुत पसंद आता है। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में वो थोड़े से अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, नए नए जैसे होते हैं ना newborn, आ, कुछ दस बारह दिन के, फिर धीरे धीरे ना उनको आदत हो जाती है, उनको बहुत आराम मिलती है। वो अगर एक बार उनको मसाज दे दो, डेढ़ घंटे तो अच्छे से फीड लेके वो सो ही जाते हैं बच्चे। तो ना एक चीज़ की मसाज करने के बाद आपको तुरंत नहीं नहलाना चाहिए, बच्चों की बॉडी बहुत गर्म मतलब होती है, तो थोड़ा सा टाइम लेके रख के वैसे भी सो जाते हैं। मसाज अगर आप अच्छे से कर दो ना बच्चे सो ही जाते हैं। एंड यहाँ पे ना पेट को उनका मालिश करना ऐसे ही सर्कुलर मोशन में, तो गैस जितना भी होता है, वैसे भी बॉटल फीड बच्चों को, ब्रेस्ट फीड बच्चों को थोड़ा सा हो जाता है गैस की प्रॉब्लम, तो वो भी दूर हो जाती है। कुछ भी करो बच्चों को थोड़ा सा तो गैस की प्रॉब्लम हो ही जाती है। एंड अभी टाइम जैसे मैंने बोला था नौ नौ पंद्रह हुआ होगा एंड ये सो गया है। मैं इसके सोने के लिए क्रीब या फिर कोई भी स्विंग वगैरह का यूज़ नहीं करती हूँ मैं कभी। माही के टाइम मेरे इन लॉज के यहाँ पे स्विंग नहीं है, झूला जैसे कपड़े का या फिर ऐसा कुछ नहीं है, तो माहिका के टाइम पे भी मैंने नहीं करा था। मोक्ष थोड़ा सा जल्दी सो जाता है, माहिका बहुत टाइम लेती थी मेरे पैरों में उसको झुला झुला के सुलाने में। लेकिन हाँ ये एक है कि जब बच्चे नौ दस महीने के हो जाते हैं ना, तो ये डर नहीं रहता कि झूले की आदत फिर कैसे उनको छुड़ाएँ, तो ये डर नहीं है। तो थोड़ा स्टार्टिंग में डिफ़िकल्टी होती है, मोक्ष के साथ ये वाला प्रॉब्लम मुझे नहीं हो रही है, बट कभी कभार मोक्ष भी बोलता है कि उसको झूला की तरह ऐसे घुमा घुमा के सुलाना पड़ता है। फिर यहाँ पे माहिका का क्लास भी हो जाता है एंड तब तक ना ग्यारह बज जाता है एंड मो मोक्ष यहाँ पे साढ़े दस से ग्यारह, मोस्टली ग्यारह बजे ही वो उठता है, डेढ़ घंटे का नैप लेके वो। एंड उसके बाद ना कभी कभी हम लोग यहाँ पे हल्दी उसको लगाते हैं, उपटन जैसे बोलते हैं ना, वो मैंने ब्लॉग में शेयर करा हुआ था, वो लगाते हैं, या तो फिर जैसे आटे की लोई बनाते हैं। ये एक्चुअली मैंने मेरे फ्रेंड से सीखा था, वो नॉर्थ इंडियन है एंड उनके यहाँ पे वैसे बनाते हैं ऐसा। तो हमारे एक्चुअली उड़ीसा साइड में ऐसे लोई नहीं बनाते हैं हम लोग, ऐसे उपटन ही लगाते हैं। लेकिन आ, बेनिफिट मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं, मतलब उसका मुझे लोई यूज़ करने से ना मोक्ष का बहुत बाल थे, बहुत ज़्यादा, तो मैं अपनी एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। इतने बाल थे ना मोक्ष के, मैं क्या ही बताऊँ, लेकिन बहुत एक्सट्रीम लेवल पे कम हुए हैं। तो अगर किसी को लोई बनाना है तो बनाना, थोड़ा सा आटा, हल्दी, थोड़ा सा मलाई उसमें ऐड करना एंड थोड़ा सा गर्म पानी, गुनगुने पानी में एक डो बना के आप ऐसे उसको बच्चे को लगा सकते हो, ऐसे राउंड राउंड करके, जैसे मैं नहीं कर रही थी वैसे ही। तो मेरी फ्रेंड ने ही बोला था, मुझे पता नहीं था। बहुत अच्छे से उसके सारे बाल निकल गए, बस थोड़े थोड़े बचे एंड वो वैसे भी निकल ही जाते हैं थोड़े टाइम के बाद। बेबी हेयर जो होते हैं ना वो निकल के आ जाते हैं। मोक्ष के फेस पे, पीठ पे बहुत थे, हाथ पे भी बहुत थे एंड अभी भी थोड़े बहुत थे। एंड उसके बाद उसको नहला देते हैं। मोस्टली रोज़ नहलाते हैं हम लोग मोक्ष को अभी, क्योंकि चेन्नई में थर्टी थ्री डिग्री टेम्परेचर हो गया है, यहाँ पे समर सीजन की तरह है। लेकिन हेड वॉश उसको ऑल्टरनेट डे पे या फिर दो दिन में एक बार उसका हेड वॉश करते हैं, रोज़ रोज़ नहीं करते हैं। एंड नहाना भी पहले स्टार्टिंग में उसको थोड़ा सा रो देता था, अभी वो कंफर्टेबल हो गया है, उसको बहुत मज़ा आता है, बैठा रहता है आराम से, उसको नहला दो, इवन हेड वॉश भी कर दो तो भी चुपचाप से बैठा रहता है। कभी कभार रोता है, पता नहीं बच्चे हैं।
उसके बाद उसको एक और बार उसको फीड करवाना होता है। अभी वो जो सोता है ना फीड लेने के बाद, वो minimum two and half hours, कभी कभी तीन घंटे तक का वो नैप ले लेता है। इस टाइम पे नहा दो एंड बच्चे को अच्छे से फीड करवा दो। तो बच्चे को इसी के लिए मैं बोलूँ, अगर ब्रेस्ट फीड करवाओ ना तो कोशिश करना हर एक ब्रेस्ट में पंद्रह से बीस मिनट एंड दोनों ब्रेस्ट से बच्चों को फीड करवाओ। तो मोस्टली दोपहर के बाद से उतनी कुछ एक्टिविटी नहीं होती, वो सो जाता है, फिर उठता है, फीड लेता है, थोड़ी देर के लिए जगता है, फिर सो जाता है। तो ऐसा चलता रहता है करीब शाम के सात बजे तक ऐसा। तो फिर उसको थोड़ा सा मैं ड्रेस व्रेस चेंज करके स्पॉन्ज करवा लेती हूँ, पानी से नहीं, बस ऐसे ही वाइप से कर देती हूँ। एंड उसके बाद वो खेलता है, कभी कभी रोता है, किसी किसी दिन पूरी शाम सो जाता है, किसी के दिन पूरी शाम नहीं सोता है, रात को सोता है। तो कोई ऐसा रूटीन नहीं है कि इस टाइम पे सो गया, उस टाइम पे उठ गया। एंड आप लोग मेरे साथ शेयर ज़रूर करना कि आपको भी लगता है कि बच्चों का अभी ऐसा कोई प्रॉपर रूटीन नहीं बनता है, कुछ आइडिया नहीं होता, बट हाँ एक झलक हमको पता चल जाता है कि बच्चे इस टाइम पे ये करने वाले हैं। एंड अभी ना मोक्ष ऐसा कि अभी नहीं, मोक्ष ऐसे बीस दिन का ऐसा था एंड उसको पंद्रह बीस दिन से उसको अगर ऐसे फिंगर दो तो होल्ड करता था वो, एंड माही का उसको बहुत करवाती है। तो ये एक milestone है, जैसे स्टार्टिंग में वो फ़ैन हो गया या फिर कोई भी चीज़ को ऐसे एकदम से वो घूरता रहता है, एक ए, मतलब आ, देखना किसी भी चीज़ को, होल्ड करना, अगर फिंगर में हाथ दो तो, और कोई ऑब्जेक्ट उसको खेल खिलौने वगैरह दो तो वो कुछ भी नहीं पकड़ता, बट फिंगर दो ना तो वो ज़रूर होल्ड करेंगे बच्चे। तो ऐसे कुछ कुछ milestone होते हैं जो एक मंथ के होते होते बच्चे ना आ, उनका फुल फुल हो जाता है, फुलफिल हो जाता है वो। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं सीधा आपके साथ बात कर रही हूँ आठ बजे के करीब या फिर नौ बजे के करीब। अभी उसको बहुत नींद आ रहा था क्योंकि पूरी शाम वो सोया नहीं था, माही उसको सोने नहीं दी थी माही। एंड उसको इस टाइम पे मैं ये डायपर चेंज करवाती हूँ। दोपहर के बाद जब वो उठता है डायपर मैं उसका निकाल देती हूँ एंड उसको सिर्फ मैं जैसे शॉर्ट्स हो गया या तो फिर कभी कभी नैपीस में रख देती हूँ। मोस्टली अभी मैं उसको शॉर्ट्स ही पहना देती हूँ और नैपीस नहीं पहनाती हूँ, स्टार्टिंग में पहनाती थी। इसके लिए ना दो ड्रॉप्स डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब करा हुआ एंड एक कोलिक एसिड का एक ड्रॉप दिया है कि बच्चे अगर कभी बहुत रो रहा है, चुप नहीं हो रहा है दो तीन घंटे तक, तो क्या पता गैस की प्रॉब्लम हो या फिर कुछ हो, तो उसके लिए वो दिया है। वो बहुत रेयर कभी कभार देने के लिए ऑब्जर्व करके। लेकिन जो ये दो, एक विटामिन डी का है वो सुबह हम लोग दे देते हैं नहाने से पहले या फिर नहाने के बाद, एक टाइम फिक्स कर लेना, मैं मॉर्निंग में ही दे देती हूँ उसको मालिश करने के बाद। एंड इस टाइम पे शाम को एक और देना होता है मल्टीविटामिन्स। तो कोई भी आप टाइम फिक्स कर लो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ऐसा कुछ डॉक्टर नहीं बोलते कि इसको सुबह देना है, इसको शाम देना है, लेकिन हाँ रेगुलरली बच्चों को विटामिन या फिर जो भी है ड्रॉप्स दिया उसको ज़रूर देना। थोड़ा सा ना बच्चों को मोक्ष को ऐसे हाथ में लेके उसको हिलाना पड़ता है कि हाँ सो जा सो जा, या तो फिर कभी कभी फीड लेते लेते ही वो सो जाता है। एंड यहाँ पे ना थोड़ा सा मुश्किल होता है, जैसे बच्चों को हाथ से या फिर गोदी से उठा के बेड पे डालो ना, तो कभी कभार बच्चे अगर हल्की सी नींद होती है तो उठ जाते हैं, बहुत रोने लग जाते हैं, तो बहुत केयरफुली करना पड़ता है। स्विंग हो ना तो बच्चे को डाल के थोड़ा सा स्विंग को झुला दो तो बच्चे सो जाते हैं। लेकिन धीरे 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 ना मोक्ष की भी आदत हो गई है, माहिका के लिए थोड़ा टाइम लगा था एंड ये इसकी भी आदत हो जाएगी। कितने लोगों के घर में झूला नहीं है बच्चों को आ, सुलाने के लिए मेरे साथ शेयर ज़रूर करना है। मेरे इन लॉज के यहाँ पे नहीं है तो मैंने नहीं लिया है। एंड मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में मुझे बहुत बेनिफिट करता है ये चीज़, मैं अपनी माहिका के एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। एंड मॉस्किटो नेट ये वाला मैंने अमेज़ोन से लिया था, अगर आपको चाहिए तो आप लोग ले लेना, बहुत अच्छा है। एंड वो जो आठ साढ़े आठ बजे ऐसे सोता है ना, एकदम वो दस बजे उठता है। आज आज वो बहुत फ्रेश होके उठा हुआ है एंड सोने का बिल्कुल भी वो नाम नहीं ले रहा है यहाँ पे। माहिका आज दोपहर में शायद सो गई थी तो शायद वो सो नहीं रही थी, अदरवाइज वो बहुत जल्दी सो जाती है। इस टाइम पे ना माहिका मोक्ष का दोनों की हर टाइम बातचीत, पता नहीं माहिका उसको कौन सी कौन सी स्कूल की क्लास की पता नहीं क्या क्या ही स्टोरी सुनाती रहती है। एंड यहाँ पे माहिका तो सो गई एंड मोक्ष पूरा एक्टिव होके उठा हुआ है। एंड वो ना खुद को ऐसे कैमरा में जहाँ पे भी टर्न कर रही हूँ वो उसको अपनी आई मूवमेंट करता है। ये भी एक milestone होता है कि अगर आप बच्चे के सामने रहते हो और इधर से इस साइड से उस साइड होते हो ना, तो वो अपने आइज़ को भी एक साइड से दूसरे साइड को कर दूसरे साइड करने लग जाते हैं। तो ये कुछ कुछ milestone होते हैं जो बच्चे एक महीने के आते आते उनका हो जाता है। ये ऐसा कैमरा में देखता है ना, दिख रहा है ये तो जैसे जैसे कैमरा घुमाओ वैसे वैसे दिख रहा है। मतलब बोल रहे हैं एकदम मेरा ही बेटा लग रहा है, क्योंकि मैं पूरा प्रेगनेंसी में कैमरा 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 कर रही थी। एंड ये यहाँ पे उठ गया है, तो आज अभी इसको एक घंटे और लगेंगे सोने के लिए।
ये बड़े होके पहले हाय गाइस बोलेगा। <laughs> हाँ नहीं बोलेगा।
पहले हाँ मैं बोल रही, मैंने बोला कि माई इसका मोक्ष का फर्स्ट वर्ड होगा हाय गाइस होगा व्लॉग में, जैसे हम लोग एक मिनट में इसको क्लीन करूँ, इसका फर्स्ट वर्ड होगा हाय गाइस बोलेगा ये। <laughs> एंड अभी टाइम हो रहा है I think twelve बारह बजने वाले कि अभी उठा, मतलब अभी एक घंटा जगेगा, साढ़े बारह एक बजे तक वो सो जाएगा, फिर आ, फीड लेके सो जाएगा, फिर वो फिर उसके बाद I think मैं ब्लॉग कंटिन्यू नहीं करूँगी और एंड फिर वो माही वहाँ पे सो रही है। एंड माही रात को बहुत चिल्लाती थी, ये बस उठता है थोड़ा सा, कभी कभी ये भी रोता है, कभी कभी सो जाता है, कभी कभी इसको बर्प दिलाना है। हाँ क्या हुआ, क्या हुआ, उठे तुम्हारा क्या हुआ, क्या हुआ,
हाय गाइस वो बोल रहा है हाय गाइस।
हाय बोल रहे हाय। फीड लिया था तो इसको बर्प करवा रहे हैं। कुछ लोगों का ये कमेंट होता था कि वो दूध बहुत निकाल देता है मुंह से, तो उसको बर्प करवाना बहुत ज़रूरी है। इसको हम लोग कभी कभी तो बीस से पच्चीस मिनट तक बर्प करवाने के लिए ऐसे शोल्डर पे रखते हैं, तब जाके नॉर्मल होता है ये, मतलब उसको थोड़ा सा आराम मिलता है। एंड एक और चीज़, अभी अभी वो एक बजे साढ़े एक बजे सोएगा, फिर वो तीन बजे थ्री थर्टी के करीब या फिर ऐसा कुछ अर्ली मॉर्निंग उठेगा वो फीड लेने। रात को दो बार वो फीड लेने के लिए उठता है। नॉर्मली इस टाइम पे जब वो फीड लेने के लिए उठता था वो इतना एक्टिव नहीं होता था, इसी के लिए मैंने बोला कि बच्चों का कोई रूटीन होता ही नहीं उतना ज़्यादा। बट एक एक हमको थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाता है एक महीने होते होते कि कब वो उठते हैं कब सोते हैं। कभी कभी ना वो दस बजे बहुत जगा हुआ होता है, फिर दस ग्यारह बजे तक सोता है, तो इस टाइम पे वो सिर्फ उठ के फीड लेके फिर से सो जाता है। फिर वो सुबह एक और बार साढ़े पाँच बजे के करीब उठता है, फीड लेके सो जाता है, फिर वो सुबह साढ़े सात इस टाइम पे उठता है, कभी कभी आठ नौ भी बजा देता है।
वैसे फ़ीड लेके सो जाता है। किसी किसी दिन ऐसा होता है कि वो इसे बारह एक बजे उठ के बहुत एक्टिव हो जाता है, एक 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 घंटे के लिए ऐसा, फिर वो फ़ीड लेके सो जाता है। किसी किसी दिन पाँच पा, कभी ऐसा अर्ली मॉर्निंग चार पाँच बजे उठ के पहले पहले होता था, अभी थोड़ा सा नहीं होता है। माही के टाइम पे माही बहुत करती थी, चार बजे उठ के वो फिर इतनी एक्टिव हो जाती थी, सात बजे उसके लिए बहुत मुश्किल होता था। तो यही है बच्चों के साथ रूटीन, थोड़ा सा ऐसे ही होता है रूटीन, मतलब ऐसे ही हमको थोड़ा सा आइडिया लगवाना पड़ता है कि कभी अगर दस बजे बहुत एक्टिव हो गए तो फिर चलो पूरी रात सो जाएंगे, अगर दस बजे पूरी पूरी शाम वो सो रहे हैं ग्यारह बारह बजे तक, तो इस टाइम पे वो थोड़ा सा एक्टिव हो जाता है एक डेढ़ घंटे के लिए। या फिर अगर इस टाइम पे भी सो रहे हैं तो अर्ली मॉर्निंग वो जो होता है ना उस टाइम पे उठ के चार पाँच बजे थोड़ा सा एक्टिव हो जाता है।
फिर यहाँ पे करीब बारह बजा हुआ था, वो फीड ले लिया था बट उसको ना नींद आ रही थी, बट उसको सोना नहीं था। <laughs> बहुत ही क्रैंकी क्रैंकी सा फील करता है ना कभी कभी बच्चे। मोस्टली उसका टाइम रूटीन किसी दिन अगर बिगड़ जाता है थोड़ा सा, I think आज उसका शेड्यूल वैसा हो गया, वो शाम को नहीं सोया हुआ था तो कुछ इस तरीके से फील कर रहा था। तो मैं उसको आठ बजे के करीब जो मैंने एक डायपर पहनाया हुआ था वो मैं चेंज कर दूँगी उसका। एंड अभी एक डायपर उसको एकदम से ऐसा फीड वीड करवा के उसके बाद मैं थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ दिया था फीड करने के बाद, क्योंकि फीड करने के बाद ना बच्चे सुसु करते ही हैं, आप लोग ऑब्जर्व करना, तो उसके एंड डायपर भी बहुत जल्दी भारी हो जाता है, तो पूरी रात रहना पड़ेगा अभी, तो इसी के लिए मैं थोड़ा रुक के ही उसको पहनाती हूँ। एंड हाँ, डायपर जितनी बार भी मैं उसको पहनाती हूँ या फिर नैपी चेंज करती हूँ, कुछ भी हो, मैं उसको वाइप करके एक बार आप चाहो तो कोकोनट ऑयल लगा सकते हो या तो फिर डायपर रैश का क्रीम लगा सकते हो। मैं ये हिमालय वाला यूज़ कर रही हूँ एंड आज से कुछ मुझे अभी तक प्रॉब्लम नहीं पता चला है। तो यहाँ पे मोक्ष, उसको नींद भी आ रही है, उसको सोना भी नहीं है, एक्टिव भी रहना है, उसको खेलना भी है, पता नहीं क्या ही करना है। ऐसे ही टाइम कभी-कभी रात के दो बज जाते हैं, किसी किसी दिन रात के चार भी बज जाते हैं। अगर पूरा शाम सो गया, बारह एक बजे उठ गया, तब तो चार बज ही जाना है। कितने न्यू मम्मी पापा है जो ये व्लॉग देख रहे हैं, आप लोग ज़रूर रिलेट कर पाते होगे बच्चों के साथ। तो फाइनली अभी वो सो जाएगा, शायद उसको नींद आ रही है, तो बस उसको मैं ऐसा फुल पैंट पहना देती हूँ। वैसे यहाँ पे ऐसा कोई ठंड वाली सिचुएशन नहीं है, बट कॉटन का कैप बच्चों को ज़रूर पहनाना अगर ठंड नहीं है, जैसे चेन्नई में नहीं है यहाँ पे। एंड उसको बस फीड करवा दिया है, बस उसको थोड़ा सा ऐसे झूला झुलाने की तरह से करोगे, या तो फिर कभी-कभी महेंद्र उसको लेके चलते रहते इधर से उधर, तो वैसे भी वो सो जाता है रात के टाइम पे।
रात के दो बज रहे हैं, इसको नींद आने का दूर दूर तक नाम नहीं आ रहा है। <laughs> इस व्लॉग को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। वन मंथ का जो रूटीन था इसका ऐसे ही है, बच्चों का कोई फिक्स रूटीन नहीं होता है, किस दिन वो सो जाता है पूरी रात, बस फीड कर लिए उठता है, किसी दिन ऐसे ही वो कर रहा है ये। तो फिर चलिए इसके साथ ही आज का आज का रूटीन को यहीं पे एंड करते हैं। पता नहीं आगे ये फीड के लिए उठेगा, सो जाएगा या फिर एकदम सुबह ही उठेगा। सो बाय, बाय मोक्ष, बाय बाय। नहीं, उसको नींद आ रही है, सोने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, ठीक है। Bye, take care.